एक गमंडिया गटबंदन की नीती है भारत की संस्कृति पर हमला करने की सनातन ने हजारों वर्षों से भारत को जोड़े रखा है ये लोग मिलकर अब उस सनातन को खंड खंड करना चाहते हैं एक तरफ आज का भारत दुनिया को जोड़ने का सामर्थ दिखा रहा है दुनिया के मन्चों पर ये हमारा भारत विश्वमित्र के रूप में सामने आ रहा है वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे दल भी है जो देश को समाज को विभाजित करने में जूटे हैं इन्होंने मिलकर के एक इंडी एलाइंस बनाया है इस एंडी एंडी एलाइंस को कुछ लोग गमंडिया गठबंदन भी कहते हैं इनका नेता तेह नहीं है नेत्रुत्व पर ब्रह्म है लेकिन इन्होंने पिछले दिनों जो मुंबई में उनकी मिटिंग होई थी मुझे लगता है उस मिटिंग में उन्होंने आगे एक गमंडिया गठबंदन कैसे काम करेगा उसकी नीती और रणनीती बना दी है उन्होंने अपना एक हिडल एजेंडा भी ताय कर लिया है और ये नीती रणनीती क्या है ये इंडी एलाइंस की नीती है एक गमंडिया गठबंदन की नीती है बारत की संस्कृती पर हमला करने की इंडी एलाइंस का निर्ण है भारतियों की आस्ता पर हमला करो इंडी एलायंस गमंडिया गडवंदन की नियत है भारत को जिस विचारों ने जिस समस्कारों ने जिस परंपराओं ने हजारों वर्थ से जोड़ा है उसे तबाह कर दो जिस सनातन से प्रेलित होकार देवी अहल्या बाई होलकर ने देश के कौने कौने में सामाजी कार्य किये नारी उत्थान का भियान चलाया देश की आस्था की रच्छा की ये गमंडिया गडवंदन ये इंडी एलायंस उस सनातन संसकारों को प्रेंपरा को समाप्त करने का संकल्प लेकर के आये है ये सनातन की ताकत थी कि जासी की रानी लख्ष्मी भाई अंगी रैजों को ये कहते हुए ललकार कर पाई कि मैं अपनी जासी नहीं दूंगी जिस सनातन को गांदी जी ने जीवन परियंत माना जिन भगवान सी राम ने उनको जीवन भर प्रेना दी उनके आखरी शब्द बने है राम जिस सनातन ने उन्हें अस्पुरुष्यता के खिलाब अंदोलन चलाने के लिए प्रेरित किया ये इंडी गड़बंदन के लोग ये गमन्या गड़बंदन के लोग उस सनातन परंपरा को समाप्त करना चाहते हैं जिस सनातन से प्रेलित होकर स्वामी विवेकान ने समाज की विविन बुराईयों के प्रती लोगों को जागुरुत किया इंडी गड़बंदन के लोग उस सनातन को समाप्त करना चाहते हैं जिस सनातन से प्रेलित होकर लोग मान्य तीलक ने मा बारती की स्वतंत्रता का बिड़ा उठाया गनेश पुजा को स्वतंत्रा अंदोलन से जोड़ा सार्वजनिक गनेशोचों की परंपरा बढ़ाई आज उसी सनातन को ये इंडी गटबंदान तहस नहस करना चाहता है साथियो ये सनातन की ताकत थी कि स्वतंत्रता अंदोलन में फांसी पाने वाले वीर कहते थे कि अगला जन्म मुझे फिर ये भारत मा की गोद में देना जो सनातन संस्कृती संतर अभिदास का प्रतिम्ब है जो सनातन संस्कृती माता शबरी की पहचान है जो सनातन संस्कृती महर्ची वालमी की काधार है जिस सनातन ने हजारों वर्षों से बारत को जोड़े रखा है ये लोग मिलकर अब उस सनातन को खंड खंड करना चाहते हैं आज इन लोगों ने खुल करके बोलना शुरू किया है खुल करके हमला करना शुरू करके दिया है कल ये लोग हम पर होने वाले हमले और बढ़ाने वाले हैं देश के कौने कौने में हर सनातनी को इस देश को प्यार करने वाले को इस देश की मिट्टी को प्यार करने वाले को इस देश के कोटी कोटी जनों को प्यार करने वालों को हर किसी को सतर्क रहने की जरुवत है सनातन को मिटा कर ये देश को फिर एक हजार साल की गुले में गुलामी में दकालना चाहते हैं लेकिन हमें मिलकर ऐसी ताकतों को रोकना है हमारी शंग्रठन की शक्ती से हमारी एक जुर्ता से उनके मनसुखवों को नाकाम करना है झालना चाहते हैं